तो गाईज आज के सिर्म में आपको आँगा कि आप कैसे Dragon Ball Z Xenoverse को अपने Android डिवाइस के इंदर प्ले कर सकते हो तो फटाफर्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं फिर जब आप पासवर्ड डाल दो तो पासवर्ड डालने के बाद एक्स्ट्रेक्ट हो जाएगी फाइल जब फाइल एक्स्ट्रेक्ट हो जाए उसके बाद आपको एक और एप चीओगा जिसका नाम है PPSSP यह एप भी आपको प्ले स्टूर पर मिल जाएगा तो यह आप डाउनलोड करने के बाद आपको कुछ नहीं करना जैसे ही आप पर जहां पर आपने इस वाइल को एक्स्ट्रेक्ट कर रहा है महां पर जाकि इसको ओपन कर लेना और इसी के साथ आपका गेम स्टार्ट हो जा झाल